Hi friends, I am Kajal.
I am Sagar. आज हम रिएक्शन करने वाले हैं moulana tariq jameel जी का bayan है, नमाज की आदत कैसे डाले। तो चलिए पहले वीडियो डालते हैं, वीडियो पहले देखते हैं।
तो वीडियो पहले देख लेते और बहुत ही तो बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होगा, क्योंकि नमाज की आदत डालना तो नहीं न, लेकिन नमाज की आदत डालना ये तो बहुत बड़ी बात है ना।
हर हर bayan तो इंफॉर्मेटिव होता है, पर
तो चलिए वीडियो पहले स्टार्ट करते हैं।
इस्लामिक रेज।
मेरे नबी ने बच्चों दुनिया से जाते हुए भी नमाज सिखाई और इसका अलावा तो एक मेरी आप सब बच्चियों से, आपसे, आपके असातिज़ा से गुजारिश है, नमाज ना छोड़ो, ये हमारी पहचान। कज़ा हो गई कोई बात नहीं, बाद में कर रहे। रात को सोने से पहले पाँच का फिगर पूरा करके सो, तो इंशाअल्लाह फिर एक वक्त आएगा अल्लाह आपको पाँचों की तौफीक नसीब फरमा दे। इसमें अल्लाह ने कोई गुंजाइश नहीं रखी। अल्लाह ने सारी शरीयत आसमान से उतारी, नमाज देने के लिए मेराज पे बुलाया, सातों आसमान पार करके। पहले आसमान पर जब आप पहुंचे तो आदम अलैहिस्सलाम फूलों के हार, दूसरे आसमान पर पहुंचे तो यहया ज़करिया ईसा welcome इस्तकबालिया जमात, तीसरे आसमान पर पहुंचे तो यूसुफ अलैहिस्सलाम, चौथे आसमान पर गए तो इदरीस अलैहिस्सलाम, पांचवें आसमान पर गए तो हारून अलैहिस्सलाम, छठे आसमान पर गए तो मूसा अलैहिस्सलाम। ये सब इस्तकबालिया जमात थी, जैसे अभी आप लोगों ने गेट पे खड़ी की हुई थी इस्तकबालिया जमात। सातवें आसमान पर पहुंचे तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम, वहां से आगे गए तो सिदरतुल मुंतहा, कायनात का border, end of the universe, end of the universe. और वहां जाके वो जिब्रील का ठिकाना है, वहां जाके जिब्रील कहने लगे या रसूल अल्लाह, इससे आगे मैं इतना भी गया तो जल के राख हो जाऊं, इतना भी ऊपर गया यानी मेरे पास आगे वीज़ा कोई नहीं, आप जाएं, आपका रब आपको ले जाए। आगे आप कैसे गए वो अल्लाह जानता है या अल्लाह का रब जान या, या अल्लाह का नबी जानता है। तो उसके बाद आपने ऊपर का सफ़र शुरू किया और अर्श के दरवाज़े खुले। पहली दफ़ा अर्श के दरवाज़े खुल रहे हैं और अल्लाह का अर्श झूम रहा है कि आज कोई आ रहा है, और वो वजद में है, रक्स में है, मस्ती में है, शौक में है, कोई आ रहा है। आपके कदम मुबारक अर्श की सतह पर लगे और अर्श और अल्लाह के दरमियान लामहदूद पर्दे नूर के हैं। मेरे अल्लाह ने सारे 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 पर्दे हटाकर फरमाया, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐ मेरे महबूब नबी, आपका रब आपको सलाम पेश करता है। सुबहान अल्लाह। और फिर आपने कहा अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, मेरे रब मेरी जान, मेरा माल, मेरा सब कुछ, मेरा बोल सब तेरे लिए, मेरी हर बंदगी तेरे लिए, वो जानी हो, माली हो, ज़बानी हो, सब तेरे लिए। इस पर अल्लाह ने खुश होकर कहा अस्सलामु अलैक अय्युहन, अस्सलामु अलैकुम नहीं अलैक, सिर्फ आपको आपका रब सलाम पेश कर रहा है। अलैकुम में था वो तो आप सबको, सबको नहीं, सिर्फ आपको, मेरा ऐ मेरे महबूब आपका रब सिर्फ आपको ये इज्जत दे रहा है कि आपको आपका रब सलाम पेश करता है। आप पर अल्लाह की रहमत हो, अल्लाह की बरकतें हों। फिर अपने नबी पे कुर्बान जाओ, उन्होंने उम्मत को शामिल कर लिया कि अच्छा या अल्लाह वो तो तेरी शान बेनियाजी है, आपने मुझे अपनी रहमत से नवाज कर कहा अस्सलामु अलैका, पर अब मैं कहता हूँ मेरी कबूल कर लेना, अस्सलामु अलैना, मेरे ऊपर और मेरी उम्मत पर भी तेरा सलाम आ जाए। क्या नबी अल्लाह ने दिया, सुबहान अल्लाह। आपने फ़ौरन उम्मत को शामिल किया, अस्सलामु अलैना, या अल्लाह हम सब पर, हम सब पर, पूरी उम्मत पर तेरा सलाम हो, पूरी उम्मत पर तेरा सलाम हो। वहाँ जो तोहफ़ा दिया, बहुत सी बातें हुई, एक हदीस सुनाता हूँ फिर नमाज की बात करता हूँ। आपने अर्ज़ की या अल्लाह इब्राहीम आपके खलील थे और मूसा आपके कलीम थे और दाऊद के लिए लोहा नरम था, सुलेमान के लिए हवा ताबे थी और ईसा अलैहिस्सलाम उनके लिए मुर्दे ज़िंदा थे। फमाज़ा जअलत ली, या अल्लाह मेरे लिए क्या है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया वाह वलैसा क़द आतैतुका अफ़ज़ल मिन ज़ालिका कुल्ले, मेरे महबूब आपको वो दिया है जो किसी को नहीं दिया। अच्छा यार वो क्या है? कि वो ये है क़यामत तक तेरा मेरा नाम इकट्ठा रहेगा, जुदा नहीं हो सकता। हाँ, हाँ, आपको मेरा साथ मिल गया, आपको मेरा कुर्ब मिल गया। ला इलाहा इल्लल्लाह, आगे पढ़ो। अब ये जुदा हो सकता है? कोई आता है ना ऑफिसर तो उसका नाम की प्लेट लगती है, नेम प्लेट लग जाती है। जब वो साल दो साल तीन साल बाद ट्रांसफ़र होता है तो उसकी नेम प्लेट तब्दील होकर दूसरी लग जाती है, या अपने दफ्तरों में देखते रहते हैं। तो आदम से लेकर मूसा तक यही था, एक नबी आए उनके नाम की प्लेट लगी, वो गए तो उतर के दूसरा आ गया, तीसरा आ गया, चौथा आ गया। जब एक कम एक लाख चौबीस हज़ार हुए ईसा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह, तो जब उनको अल्लाह ने उठाया तो वो प्लेट उतर गई। अब आना था मोहम्मद और रसूलुल्लाह ने, तो अल्लाह ने ऐलान कर दिया अल्लाह ज़ुक्र तो इल्ला ज़ुक्र मई, अब ये नेम प्लेट नहीं हट सकती, क़यामत का धमाका भी इसे नहीं हटा सकता। अब आपका और मेरा नाम हमेशा इकट्ठा रहे, जुदा नहीं। फिर अल्लाह ने और कैसे इकट्ठा किया, वो कितनी चीज़ों को उसमें मुनासबत से पैदा किया। अल्लाह के लफ्ज़ में कोई नुक्ता है? बोलो, हैं?
मोहम्मद में कोई नुक्ता है? अहमद में कोई नुक्ता है? नहीं है। जो जिन हरफों पे नुक्ता आता है ना, बा ता खा जीम चे ज़ाल ज़ा शीन ज़ाद ज़ा गैन फे क़ाफ नून, ये कमज़ोर हैं। और जिन हरफों पे नुक्ता नहीं आता ये पावरफुल हैं। तो अल्लाह ने अपने अपने हबीब के नाम के लिए वो हर्फ लिए जो पावरफुल हैं, कि उनमें कोई नुक्ता कोई नहीं है। इसलिए अल्लाह का असल नाम अल्लाह है, खुदा नहीं है। हमारे बर्रे सग़ीर में खुदा चल गया, ये किसी फ़ारसी ने नाम अपने इल्म से बताया। खुदा उसे कहते हैं बच्चों जिसे किसी ने नाम बनाया हो, लेकिन अल्लाह वो नाम है जो उसने खुद अपना नाम रखा कि मैं अल्लाह हूँ। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाहु यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु, अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफ़ुवन अहद। इसकी आदत डालो कि खुदा की बजाय अल्लाह ज़बान से निकले, तो उसमें नूर ज़्यादा है, उसमें नूरानियत ज़्यादा है। तो कोई नुक्ता नहीं तीनों पर। अब दूसरी मुनासबत, अल्लाह चार हर्फ अलिफ लाम लाम हा, मोहम्मद चार हर्फ मीम हा मीम दाल, अहमद चार हर्फ अलिफ हा मीम दाल। तो अल्लाह चार, मोहम्मद चार, अहमद चार हर्फ। ये मुनासबत समझ में आई। अगली मुनासबत, इन तीनों को जमा करो तो बारह बनता है। अल्लाह के चार हर्फ, मोहम्मद के चार आठ, अहमद के चार बारह। जब अल्लाह ने कलमा तौहीद जोड़ा और कलमा रिसालत हमें सिखाया तो ला इलाहा इल्लल्लाह के बारह हर्फ हैं और मोहम्मद रसूलुल्लाह के भी बारह हर्फ हैं। सल्लल्लाहु।
बहुत अच्छा वीडियो था।
और मौलाना जी अरबी बहुत नॉन स्टॉप बोलते हैं यार, उनको अरबी भी आती होगी शायद मेरे ख्याल से, या
हाँ, और पंजाबी भी बहुत अच्छी बोल लेते हैं, अरबी बोल लेते हैं, उर्दू बोल लेते हैं।
हम्म
तो बहुत अच्छा वीडियो था और बहुत इंफॉर्मेटिव था।
हम्म क्योंकि वो सा हम्म छः सात बर्रे आज़म में उनका नाम है, मतलब वहाँ पे भी वो ऐसे स्पीचेस देते हैं।
और देते हैं,
हाँ, मेरे ख्याल से सऊदीया में दी है क्या मौलाना जी ने स्पीच?
दी होगी क्योंकि सऊदीया में तो वो जाते हैं ना, तो वीडियो तो सऊदी अरब में हाँ गए हैं वो, और दिया है उन्होंने स्पीच।
हम्म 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 और अभी हमने जो वीडियो देखा,
सऊदी अफ्रीका में भी गई है वो, फ्रांस में भी गए हैं।
नहीं बात क्या है मालूम है ना कि मुस्लिम जो है वो हर आ, क्या बोलते हैं उसको, खंड बोलते हैं ना, हर खंड में पा है।
खंड, हाँ खंड,
तो इसकी वजह से आ, कहीं पे भी जाओ मुस्लिम्स मिल जाएंगे।
हाँ
तो इनको भी आ, सब जगह पे स्पीचेस देनी पड़ती होगी, क्योंकि बहुत जगह पे इनका नाम है, क्योंकि यूट्यूब ने बहुत फेमस किया है और पहले ही बहुत फेमस है।
हाँ, और बहुत अच्छी स्पीचेस है इनकी। नहीं, ये पहले ही बहुत फेमस है और यूट्यूब के ज़रिए से उनके bayan लोगों को सुनने मिल रही है, तो दूर दूर तक।
हम्म हाँ, बहुत दूर दूर तक।
तो वीडियो बहुत अच्छा था।
हम्म।
तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं।